हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप IRCTC app में अपनी टिकट बुक कर रहे हैं और आपको अपने debit card या ATM card से payment करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा, तो वो ऑप्शन मैं आपको बताऊंगा कि वो ऑप्शन आपको कहां पर मिलेगा और आप किसी भी डेबिट या ATM card से कैसे payment कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये मैंने IRCTC app को लॉगिन किया है और ये जैसे ही आप कोई टिकट बुक करते हैं, ये मैं आपको दिखा देता हूँ सारा कुछ, जल्दी से फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ। जैसे ही आप कोई टिकट बुक करते हैं और ये मैंने सारी डिटेल भर दी है अपनी, जहाँ पे मुझको जाना है। और ये नीचे हमारे सामने दो ऑप्शन आए हैं, एक तो भीम यूपीआई का पे भीम यूपीआई से कर सकते हैं, लेकिन हमको debit card से करनी है, इसलिए आप ऊपर वाला ऑप्शन चूज़ कर लीजिए पे debit card, और ये नीचे जीएस वाले ऑप्शन को भी चूज़ कर लीजिए और उसके बाद रिव्यू जर्नी डिटेल पे क्लिक कर दीजिए। ये देखिए, ये हमारे को प्रोसीड टू पे का ऑप्शन आ गया। अब अब यहाँ पर ये जो कोड है ये लिखा हुआ है टाइप इन बॉक्स बिलो, ये यू वाई सेवन टू, ये ऐसा ही बिल्कुल लिख दीजिए, ये यू वाई सेवन टू लिखकर उसके बाद ये प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर दीजिए और यस कर दीजिए। और यहाँ पे हमारे सामने ये दो ऑप्शन आ गए हैं, वॉलेट और मल्टीप्लाई payment ऑप्शन का। ये मल्टीप्लाई payment ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और ये सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है जो IRCTC पे, इस ऑप्शन को चूज़ कर लीजिए। और पे, ये नीचे पे पे क्लिक कर दीजिए। और ये हमारे सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप अपने debit card का नंबर डाल दीजिए ये सबसे ऊपर, और नीचे मंथ और ईयर वाली डेट डाल दीजिए, और सीवीवी कोड हमारे debit card के पीछे लिखा होता है वो डाल दीजिए, और नेम ऑन कार्ड जो कि आपका कार्ड पर जो आपका नाम है वो नाम लिख दीजिए, और पे, ये पे के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जिस भी बैंक का आपका ATM card है और जो बैंक में आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी। यहाँ पर वो ओटीपी एंटर करने का ऑप्शन आएगा आपको, वो ओटीपी एंटर कर दीजिए, आपकी payment हो जाएगी debit card से। इस तरह से आप debit card से payment कर सकते हैं और अपनी टिकट बुक कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।